नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
1932 Khatiyan को लेकर सदन के बाहर फूट फूट कर रोए विधायक लोबिन हेम्ब्रोम। झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रोम अपने ही सरकार के खिलाफ मुखर हैं। सदन से बाहर मीडिया से बातचीत में वे फूट फूट कर रो पड़े। उन्होंने कहा कि राज्य के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इस मिट्टी को दागदार किया है, इस मिट्टी पर दाग लग गया है और यहाँ के युवा ही इस दाग को मिटाएंगे। 1932 के खतियान आधारित नियोजन नीति पर दो दिन पहले मुख्यमंत्री ने सदन में जो भाषण दिया वह पूरे राज्य की जनता के सपने को चकनाचूर कर दिया। हम इस एजेंडा के साथ अब की बार Hemant सरकार के नारे के साथ Jharkhand में सरकार बनाए थे कि अपनी सरकार बनी तो 1932 के खतियान के आधार पर नियोजन नीति बनेगी। इस पर अब तक विचार नहीं हुआ है। विधायक लोबिन हेम्ब्रोम ने कहा कि 1932 के खतियान के आधार पर नियोजन नीति के समर्थन में उसे लागू कराने को लेकर स्टीफन मरांडी के नेतृत्व में यह लोग मुख्यमंत्री से मिले थे। साथ में मंत्री जगरनाथ महतो भी थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम लोग एक दो नहीं छः सात मीटिंग करेंगे और इसके बाद एक मजबूत नियोजन नीति लागू कराएंगे। आज तक यह बैठक नहीं हुई। Jharkhand में 26 मार्च तक मौसम शुष्क रहेगा और आसमान में बादल छाए रहेंगे। इसके बाद मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन आसमान साफ रहने की संभावना है। यह स्थिति 31 मार्च तक रह सकती है। Jharkhand की राजधानी Ranchi में सुबह से ही आसमान में बादल छाए हुए हैं। इस बीच मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि 26 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा और आसमान में बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश को लेकर कोई संभावना व्यक्त नहीं की गई है। 31 मार्च तक बारिश को लेकर कोई अनुमान जाहिर नहीं किया गया है। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा देने वाले छात्र छात्राओं के लिए टिप्स। Jharkhand राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ जिला इकाई गढ़वा के पदाधिकारियों ने जैक बोर्ड की वार्षिक माध्यमिक और इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 में शामिल होने वाले सभी परीक्षार्थियों को टिप्स दिए हैं ताकि उन्हें परीक्षा में परेशानियों का सामना नहीं करना पड़े। शिक्षकों ने कहा कि परीक्षार्थी आत्मविश्वास के साथ प्रश्न पत्रों का हल करें। सबसे पहले सरल पत्र का हल लिखे, इसके पश्चात कठिन प्रश्नों का हल करना शुरू करें। निर्धारित समय पर सभी प्रश्न पत्रों का जवाब आप दे सके, इस बात का पूरा ख्याल रहे। इस संबंध में संघ के जिला अध्यक्ष महाविज्ञान शिक्षक सुशील कुमार ने कहा कि मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट के परीक्षार्थियों ने विद्यालय या घर में अब तक जो पढ़ाई की है उसी पर फोकस करते हुए अपना आत्मविश्वास बनाए रखे। प्राइवेट स्कूल के बच्चे सरकारी स्कूलों में ले रहे दाखिला। कोरोना महामारी के बाद सरकारी स्कूलों में दाखिला का ग्राफ बढ़ा है। अभिभावकों का रुझान सरकारी स्कूलों की ओर है और इसके पीछे की वजह इस महामारी के कारण कुछ लोगों की नौकरी चली गई है तो कुछ लोगों को वेतन बहुत कम मिल रहा है। इस वजह से बहुत से अभिभावक आर्थिक संकट का सामना कर रहे हैं और इस आर्थिक तंगी के कारण अभिभावक अपने बच्चों को निजी स्कूल से निकाल कर सरकारी स्कूल में पढ़ने के लिए भेज रहे हैं।
Ranchi में जोर शोर से मनेगा सरहुल, चांदी के रथ पर सवार होंगे पाहन। राजधानी Ranchi में इस बार 4 अप्रैल को जोर शोर से सरहुल मनाने की तैयारी की जा रही है। शुक्रवार को विभिन्न आदिवासी संगठनों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की जानकारी साझा की। आदिवासी जन परिषद के अध्यक्ष प्रेम शाही मुंडा ने बताया कि कोरोना की वजह से दो साल तक सरहुल का आयोजन धूमधाम से नहीं किया जा सका। लोग एक साथ शोभा यात्रा का लुत्फ नहीं उठा सके, लिहाजा इस बार विभिन्न मौजा से शोभा यात्रा निकलेगी और राजधानी के अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचेगी। अल्बर्ट एक्का चौक पर सरहुल का एक बड़ा स्टेज बनाया जाएगा। साहेबगंज जहाज दुर्घटना मामले में सीबीआई जांच की मांग। Jharkhand में साहेबगंज मनिहारी कार्गो शिप दुर्घटना मामला तूल पकड़ने लगा है। शुक्रवार को इसको लेकर सदन में हंगामा हुआ। वहीं भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने नदी के रास्ते अवैध पत्थर और ओवरलोडिंग मामले को लेकर सरकार को पहले ही सचेत किया था। इस दौरान बाबूलाल मरांडी ने राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधते हुए सीबीआई जांच की मांग की है। वहीं राज्य सरकार ने चार सदस्यीय जांच टीम गठित भी कर दी है। बता दें कि गुरुवार को साहेबगंज से चलकर बिहार के कटिहार जिला स्थित मनिहारी पहुंचने से पहले ही ट्रकों पर स्टोन चिप्स लदे मालवाहक जहाज दुर्घटनाग्रस्त हो गई। असंतुलित होने के कारण मालवाहक जहाज पर स्टोन चिप्स लदे कई ट्रक गंगा नदी में समा गए। ट्रक में सवार कई लोगों के डूबने की भी संभावना है। लोहरदगा के कैरो में पानी की बूंद बूंद के लिए तरस रहे ग्रामीण। लोहरदगा जिले के कैरो प्रखंड अंतर्गत चीपो गांव में लगभग 80 परिवारों को पेयजल समस्या से प्रतिदिन जूझना पड़ रहा है। गांव में लगे मुख्यमंत्री नल जल जलापूर्ति योजना विगत छह माह से खराब है, जिसके कारण ग्रामीणों को पानी के लिए रोजाना पसीना बहाना पड़ता है। बता दें, चीपो गांव के ग्रामीण महिला पुरुष प्रतिदिन एक किलोमीटर दूर से पानी लाते हैं। एक सोलर जलापूर्ति योजना की लागत चार लाख पचहत्तर हजार है। गांव में लगे दोनों जलापूर्ति योजना खराब है। मोहल्ले के लोगों को शुद्ध पेयजल मुहैया कराने के उद्देश्य से योजना का क्रियान्वयन किया गया था। प्रशासनिक लापरवाही के कारण ग्रामीण योजना का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। खुले स्थानों में 500 व्यक्तियों के साथ त्यौहार मनाने की छूट, गुमला उपायुक्त। सरहुल एवं रामनवमी पर्व के मद्देनजर जिला में विधि व्यवस्था बनाए रखने के उद्देश्य से जिला सूचना भवन गुमला के सभागार में उपायुक्त सुशांत गौरव की अध्यक्षता में जिला स्तरीय शांति समिति की बैठक संपन्न हुई। बैठक में मुख्य रूप से सरकार के दिशा निर्देश के आधार पर त्यौहार मनाने, शांति व्यवस्था बनाए रखने आदि बिंदुओं पर विचार विमर्श कर निर्णय लिया गया। बैठक में उपायुक्त ने जिला वासियों को सरहुल एवं रामनवमी पर्व को श्रद्धा एवं आपसी भाईचारा के साथ मनाने की अपील की।
Jharkhand के किसानों के लिए बनेंगे निजी बाजार, बेच सकेंगे अपने उत्पाद। राज्य के किसानों को बेहतर बाजार और डिजिटल प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराने के लिए सरकार निजी बाजार प्रांगण की स्थापना करेगी। विधानसभा में Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 पारित किया गया। इसके तहत किसानों के लिए सरकारी बाजार प्रांगण के अलावा राज्य में निजी बाजार प्रांगण भी स्थापित करने का प्रावधान किया गया। बता दें, निजी बाजारों की स्थापना के लिए सरकार विशेष शर्त के साथ लाइसेंस प्रदान करेगी। किसान अपने उत्पादन को अपनी मर्जी से कहीं और किसी को भी बेच सकेंगे। विधेयक में किसान द्वारा अपने उत्पाद की सीधे खुदरा बिक्री करने का भी प्रावधान किया गया है। कृषि उत्पादों के अलावा पशुधन बिक्री की भी अनुमति प्रदान की गई है। Jharkhand में कोरोना के 28 नए केस मिले हैं, जबकि 22 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या संतानवे है। भारत में सोलह नए केस मिले हैं, जबकि चौबीस सौ निन्यानवे मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर है। रूपा तिर्की हत्या मामला, रिटायर्ड जस्टिस वीके गुप्ता की एक सदस्यीय जांच आयोग को दरोगा रूपा तिर्की प्रकरण में हत्या का कोई सबूत नहीं मिला है। रिपोर्ट में रूपा तिर्की द्वारा फांसी लगाने की घटना को मानसिक तनाव का कारण माना गया है। आयोग की यह रिपोर्ट गुरुवार को संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सदन के पटल पर रखी। रिपोर्ट में गवाहों के बयान सहित अन्य सबूतों के आधार पर कहा गया कि रूपा व दरोगा शिव कुमार कनौजिया के बीच प्रेम संबंध था। रूपा उससे शादी करना चाहती थी। शादी को लेकर ही दोनों में अक्सर विवाद होता था। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान झामुमो का चुनावी मुद्दा बीजेपी। भाजपा ने खतियान को आधार बनाने अथवा नहीं बनाने पर अपने स्टैंड को लेकर गोलमोल जवाब दिया है। प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा कि उन्नीस सौ बत्तीस खतियान पर राज्य सरकार की मंशा ही साफ नहीं है। पहले उन्नीस सौ पचासी की कट ऑफ डेट को गलत बताया, फिर विधानसभा में कहा कि अभी यही प्रभावी है। यह यू टर्न वाली सरकार है। चुनाव के समय वादा किया कि उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू करेंगे, इसका चुनावी मुद्दा ही यही था। बार बार इसे दोहराया गया, लेकिन जब लागू करने की बात हुई तो अदालत का हवाला देते हैं। Ranchi की सड़कें फुटपाथ दुकानदारों से होगी मुक्त। Ranchi नगर निगम ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए सत्ताईस सौ सात करोड़ रुपए का बजट पारित किया है। बजट में शहरी क्षेत्र में नागरिक सुविधाओं को बढ़ाने, शहरी क्षेत्र के सुंदरीकरण और गरीबों की योजनाओं पर जोर दिया गया है। साथ ही निगम क्षेत्र के लोगों को मच्छरों से निजात दिलाने के लिए फॉगिंग की बेहतर व्यवस्था करने का वायदा किया गया है। निगम ने अपने सत्ताईस सौ सात करोड़ रुपए के बजट में पूंजीगत खर्च के लिए चौदह सौ उनचास पॉइंट सात चार करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। यानी निगम अपने कुल बजट की तिरपन प्रतिशत राशि निगम क्षेत्र के विकास पर खर्च करेगी। आम लोगों को अपने मोहल्ले में ही चिकित्सा सुविधाएं मिले, इसके लिए निगम अपनी पुरानी डिस्पेंसरी और रातू रोड अस्पताल को नए सिरे से खोलेगा।
सीएम Hemant सोरेन ने सीआईडी को दिया पार्वती कुमारी मौत मामले की जांच का आदेश। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने पार्वती कुमारी मौत मामले की जांच सीआईडी से कराने का आदेश दिया है। सीएम ने शुक्रवार को धनबाद के विधायक राज सिन्हा के आग्रह पर यह निर्देश राज्य के गृह सचिव राजीव अरुण एक्का को दिया। सीएम ने गृह सचिव से कहा कि डीजीपी को इस मामले की जांच तत्काल सीआईडी से शुरू कराने को कहे ताकि पूरे मामले की सूक्ष्मता से जांच हो सके। विधायक श्री सिन्हा ने सीएम श्री सोरेन को एक मांग पत्र देकर कहा कि गत 21 मार्च को पार्वती का शव बीसीसीएल जीएम कार्यालय के शौच में मिला था। इसको लेकर पिछले पाँच दिनों से उनके परिजन एवं ग्रामीण आंदोलन पर हैं। बजट सत्र के अंतिम दिन नया जिला और प्रखंड बनाने की योजना। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सदन में एक गैर सरकारी संकल्प के जवाब में कहा कि विधानसभा के कई सदस्यों ने प्रखंड, अनुमंडल व जिला बनाने की मांग की है। इसको लेकर भी गंभीरता से ले रही है। Jharkhand में प्रखंड और अनुमंडल बनाने के लिए जनसंख्या और वहां की भौगोलिक स्थिति का आकलन किया जा रहा है। जल्द ही सरकार इस पर फैसला लेगी। विधानसभा में गैर सरकारी संकल्प के जरिए कई विधायकों ने अपने अपने विधानसभा क्षेत्र में प्रखंड अनुमंडल बनाने की मांग को उठाया था। इस पर जवाब देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि जिला, प्रखंड, पंचायत के सृजन के कई मापदंड होते हैं। भौगोलिक स्थिति, जनसंख्या और प्रशासनिक दृष्टिकोण सृजन का मापदंड होता है। इसका आकलन किया जा रहा है। जांच और वैक्सीनेशन में लगे 200 कर्मचारी हटाए जाएंगे। कोरोना जांच और वैक्सीनेशन कार्य में लगे 200 कर्मी शनिवार से काम से हटा दिए जाएंगे। ऐसे में अब कोरोना जांच सिर्फ सरकारी केंद्रों में ही होगी। टीकाकरण के केंद्र भी घटा दिए जाएंगे। टीकाकरण भी सरकारी केंद्रों के अलावा कुछ महत्वपूर्ण केंद्रों में ही कराया जाएगा। Ranchi के मोराबादी बंदोबस्त कार्यालय, स्टेट योगा केंद्र, हाई कोर्ट के अलावा सरकारी अस्पतालों और सीएचसी और पीएचसी वाले केंद्र में ही टीका लगाने की व्यवस्था की जाएगी। 27 मार्च से लागू होगा विमानों का समर शेड्यूल। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट प्रशासन ने समर शेड्यूल जारी किया है। यह 27 मार्च से प्रभावी होगा और 29 अक्टूबर तक जारी रहेगा। इसके तहत Ranchi में विमानों की संख्या बढ़कर इकतालीस हो जाएगी। हर दिन Ranchi से चौंतीस से छत्तीस विमान उड़ान भरेंगे। इसमें इंडिगो के 15 से 16 विमान सेवाएं, एयर एशिया की 9 से 10 सेवाएं, गो एयर की 6, एयर इंडिया की दो चार और विस्तार की दो विमान सेवाएं अलग अलग दिन उड़ान भरेंगी। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहला विमान दिल्ली से सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट पर पहुंचेगा और सुबह सात पैंतालीस पर दोबारा दिल्ली के लिए निकल जाएगा। अंतिम पुणे का विमान रात आठ बजकर पंद्रह मिनट Ranchi आएगा और आठ पैंतालीस बजे रवाना हो जाएगा।
dumka से Ranchi, पटना व कोलकाता के लिए विमान सेवा शीघ्र। उड़े देश का आम नागरिक उड़ान योजना के तहत dumka हवाई अड्डा Ranchi, पटना और कोलकाता के विमान सेवा निकट भविष्य में शुरू हो जाएगी। dumka के विधायक बसंत सोरेन द्वारा इस संबंध में विधानसभा में लाए गए गैर सरकारी संकल्प की सूचना पर झारखंड सरकार ने जवाब दिया है कि Ranchi, पटना और कोलकाता के लिए सीधी उड़ान सेवाएं के लिए केंद्र सरकार द्वारा एयरलाइंस से प्रस्ताव आमंत्रित किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि एयरोड्राम लाइसेंस प्राप्त होने और केंद्र सरकार द्वारा योग्य एयरलाइंस के चयन के बाद dumka हवाई अड्डे से नियमित उड़ान सेवा प्रारंभ हो जाएगी। 1932 को पकड़े तो क्या 2011 को छोड़ दे, बोले सीएम Hemant. झारखंड विधानसभा के बजट सत्र का समापन हो गया है। इसी के साथ सदन की कार्यवाही अनिश्चितकालीन के लिए स्थगित कर दी गई है। सत्र के अंतिम दिन शुक्रवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सदन में 1932 खतियान से लेकर मॉब लिंचिंग के मुद्दे पर सरकार का पक्ष रखा। उन्होंने कहा कि 1932 के खतियान का सम्मान करते हैं, जो भी नियम बनेंगे वो इस राज्य के जन भावना के अनुरूप होगा। 1932 से लेकर 1964, 1918, 1993, 2005, 2011 में भी सर्वे हुआ। अब सदन तय करे किसको लेना है। 1932 को पकड़े तो क्या 2011 को छोड़ दे, किसी के छोड़ना आसान नहीं है। समग्र चिंतन की आवश्यकता है। एक समन्वय बनाते हुए वैधानिक पहलू को देखते हुए अध्ययन करते हुए इस राज्य के लोगों की भावनाओं को जानने के बाद हम आगे बढ़ेंगे। खूंटी में 15 अप्रैल को मनाया जाएगा जिला स्तरीय सरहुल महोत्सव। खूंटी जिला स्तरीय सरहुल महोत्सव का आयोजन 15 अप्रैल को किया जाएगा। यह निर्णय गुरुवार को खूंटी में छात्रपाल सिंह मुंडा की अध्यक्षता में हुई अखिल भारतीय सरना समाज की अगुवाई में विभिन्न सामाजिक संगठनों की संयुक्त बैठक में ली गई। महोत्सव के सफल आयोजन के लिए एक संचालन समिति का गठन भी किया गया। किसान कॉल सेंटर से किसानों की समस्याओं का हो रहा समाधान। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन का मानना है कि कॉल सेंटर के जरिए राज्य के किसानों को तो फायदा होगा ही, साथ में राज्य सरकार इसके जरिए यह भी जान पाएगी कि वाकई में किसानों की जमीनी समस्या है, ताकि इसके लिए सही नीति और नियम बनाए जा सके। कॉल सेंटर के जरिए सरकार को किसानों की खेती बाड़ी से संबंधित समस्याओं का आंकड़ा भी मिल जाएगा। इससे नीति निर्धारण करने में आसानी होगी। किसानों के लिए इस तरह की व्यवस्था करने वाला झारखंड देश का पहला राज्य है। झारखंड में किसानों को सशक्त और समृद्ध बनाने के दिशा में कॉल सेंटर लगातार कार्य कर रहा है। किसानों को उनकी भाषा में उनके सवालों का जवाब मिल रहा है। समस्याओं के समाधान के लिए एक आठ डबल जीरो एक दो तीन एक एक तीन छः पर फोन करके जानकारी हासिल कर रहे हैं।
श्रावणी मेले से पहले बाबा मंदिर में पुख्ता इंतजाम। Jharkhand के देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ मंदिर में श्रावणी मेले से पहले व्यवस्था दुरुस्त करने का काम जोर शोर से चल रहा है। जिला प्रशासन ने श्रावणी मेले के लिए सुलभ जलार्पण व सुरक्षा का इंतजाम अभी से प्रारंभ कर दिया है। मंदिर में आने वाले भक्तों की संख्या का सही आंकड़ा मिले, इसके लिए भक्तों की गिनती अब हाईटेक तरीके से की जाएगी। आम कतार से मंदिरों में प्रवेश करने वाले एंट्री पॉइंट की टी जंक्शन तथा शीघ्र दर्शनम एंट्री पॉइंट पर हेड काउंटिंग मशीन इंस्टॉल कर दिया गया है। अब हर दिन आने वाले भक्तों का मंदिर प्रबंधन के पास सटीक आंकड़ा उपलब्ध होगा। चतरा पुलिस ने टीएसपीसी का कुख्यात सरगना को किया गिरफ्तार। चतरा जिला पुलिस ने एक बार फिर उग्रवादियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। टीएसपीसी के सब जोनल कमांडर रवि उर्फ रोहित उर्फ नहो भूया उर्फ संतोष भूया को कार्बाइन और अन्य विस्फोटकों के साथ गिरफ्तार किया है। रवि के विरुद्ध चतरा एवं पलामू जिले के विभिन्न थाना क्षेत्रों में कम से कम आधा दर्जन मामला दर्ज है। रेलवे के महाप्रबंधक अर्चना जोशी ने रामगढ़ स्टेशन का किया निरीक्षण। दक्षिण पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक अर्चना जोशी शुक्रवार को मोरी बरकाखना रेलखंड के अंतर्गत पड़ने वाले रेलवे स्टेशनों का निरीक्षण किया। महाप्रबंधक ने सबसे पहले Ranchi रेल मंडल के डीआरएम प्रदीप गुप्ता सहित रेलवे के वरीय पदाधिकारियों के साथ रामगढ़ कैंट रेलवे स्टेशन पहुंची। यहां महाप्रबंधक अर्चना जोशी करीब एक घंटे तक रुक railway quarter colony, relay room, data control room, OFC room, platform, उच्च व द्वितीय श्रेणी प्रतीक्षालय, स्टेशन प्रबंधक कक्ष, टिकट काउंटर आदि का बारीकी से जायजा लेते हुए पूरे स्टेशन परिसर को अपग्रेड करने का निर्देश अधिकारियों को दिया। कास्ट सर्टिफिकेट के लिए गुमला में अभियान। गुमला के स्कूलों में पढ़ने वाले अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़ा वर्ग के वैसे विद्यार्थी जिनका जाति प्रमाण पत्र नहीं बन सका है और जो अपना जाति प्रमाण पत्र बनवाने के लिए कभी अंचल कार्यालय तो कभी प्रज्ञा केंद्र का चक्कर लगा रहे हैं, इसके बावजूद जाति प्रमाण पत्र बनने में देरी हो रही है। ऐसे विद्यार्थियों के लिए खुशखबरी है। ये विद्यार्थियों को अपना जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए अब ना तो अंचल कार्यालय जाने की जरूरत है, ना ही प्रज्ञा केंद्र। बता दें, जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए विद्यार्थियों को पैसा भी लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। स्कूल में विद्यार्थियों का बिना पैसा ही निःशुल्क जाति प्रमाण पत्र बनेगा। इसके लिए Jharkhand सरकार द्वारा दिशा निर्देश जारी किया गया है। जारी दिशा निर्देश के आलोक में विद्यार्थियों का स्कूल में ही जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए दो मई से बीस मई तक अभियान चलाया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.